UTTAR PRADESH में नए वोटर्स को जोड़ने के लिए निर्वाचन आयोग लगातार कार्यक्रम चला रहा है और आज इसको लेकर भी एक प्रेस वार्ता की गई। हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं अपर मुख्य निर्वाचन अधिकारी निधि श्रीवास्तव। आज मैम, अ, संक्षिप्त रूप से एक डिटेल्स दी गई कि जो 18 वर्ष के ऊपर हो चुके हैं या फिर जो भी अपना नाम संशोधन कराना चाहें, कैसे आगे किसकी रूपरेखा रहेगी।
आ, ये आ, संक्षिप्त मतदाता पुनरीक्षण 2024 का कार्यक्रम 27 अक्टूबर से प्रारंभ हो गया है, जो 9 दिसंबर तक चलेगा। इस दौरान जो हमारे मतदाता नए जो एलिजिबल मतदाता हो रहे हैं, एलिजिबल से मतलब है कि पहली जनवरी 2024 को जो 18 साल के हो रहे हैं या उससे पहले जो 18 साल के हो चुके हैं, वो अपना वोट बनवा सकते हैं। इसके लिए उनको फॉर्म 6 भरना होगा। और अच्छी बात यह है कि चूँकि आजकल सभी ज़्यादातर युवा मतदाता हैं और सभी मोबाइल का अच्छा यूज़ करते हैं, तो उचित होगा कि वो वोटर हेल्पलाइन ऐप को डाउनलोड कर लें या ऑनलाइन माध्यम से जो हमारा voters dot E C I dot G O V dot in website है, उस पर जाके अपना फॉर्म 6 भरें और आराम से मतदाता बन जाएं।
एक, एक मैं हूं ना अभियान की भी जो एक कार्यक्रम है, आपका एक ऐप है, इसकी शुरुआत करी गई है, इसका क्या फ़ायदा मिलेगा जो वोटर्स हैं उनके लिए, किस तरीके से फ़ायदेमंद?
आ, मैं हूँ ना अभियान का नाम आ, इसलिए चलाया जा रहा है कि आप इस दौरान ये चेक कर लें कि आपका नाम वोटर लिस्ट में कहाँ पर है। जो एग्जिस्टिंग मतदाता हैं, अमूमन क्या देखा गया है कि वोटिंग वाले दिन पे लोग जाते हैं और ये शिकायत करते हैं कि साहब मेरा नाम पहले तो था, अब वोटर लिस्ट में नहीं दिख रहा है। और उस समय तत्काल कुछ होने की या कुछ मदद करने की, चूँकि उस समय कोई टाइम नहीं रहता है, इसलिए ये थोड़ा सा ज़िम्मेदार होके अगर हम लोग ये करें ससमय, समय रहते हुए अपना ये अपना नाम चेक कर लें। और उसके लिए कुछ नहीं करना है, वोटर हेल्पलाइन ऐप को डाउनलोड कीजिए अपने मोबाइल पे और अपना डिटेल डालिए। उसमें कई तरीके हैं, आप अपना एपिक नंबर डाल के अपने को चेक कर सकते हैं, अपने डिटेल्स के माध्यम से अपने को चेक कर सकते हैं। अगर आपके पास स्मार्ट कार्ड है, स्मार्ट वोटर कार्ड है, कार्ड है तो उसके पीछे एक क्यूआर कोड भी दिया हुआ है, इसको स्कैन करेंगे तो, तो भी आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। एक बार अगर आप इस अभियान के दौरान वोटर हेल्पलाइन ऐप डाउनलोड करके अपना चेक करके लेते हैं डिटेल्स, तो आप श्योर हैं कि आपका नाम इस मतदाता, इस बूथ पे, इस सीरियल नंबर पे है। आप जाइए और अपना वोट दीजिए और अपना अधिकार का प्रयोग कीजिए।
बहुत शुक्रिया बात करने के लिए। हमारे साथ अपर मुख्य निर्वाचन अधिकारी निधि श्रीवास्तव मौजूद थी। लखनऊ से वीडियो जर्नलिस्ट एस के वर्मा के साथ संदीप खेर, भारत समाचार।